नमस्ते स्टूडेंट्स तो इस वीडियो में हम सीखेंगे principle of superposition of gravitational force के ऊपर का एक क्वेश्चन एग्जाम्पल तो हम इसको किस तरह से क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे? तो जैसे कि हमें पता है कि ग्रेविटेशन जो जो बच्चे पढ़ते हैं, उनको अच्छी तरह से पता है कि जब भी क्वेश्चन सामने आता है तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं ब्लॉक हो जाते हैं कि भाई क्वेश्चन मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ। अभी क्वेश्चन के बारे में अगर फिजिक्स के बारे में बताए कहा जाए तो बच्चे क्या सोचता है कि भाई फॉर्मूले लगाओ, वैल्यू डालो और आंसर निकालो, बस अब मेरा काम हो जाएगा, मेरा हो हो गया, मेरी पढ़ाई हो गई। ये बात है नहीं। तो अभी क्या करना है, तो मैं आपको एक नया मेथड बताता हूँ कि किस तरह से हमको क्वेश्चन को विजुअलाइज करके हमें कंसेप्ट अप्लाई करनी है। तो उसके लिए हम पहला चालू करते हैं ये वाला <clears throat> कि क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि एक मा, तीन मासेस है ए बी ए बी और सी पे रखे हुए, ठीक है। तो ए के ऊपर रखा हुआ मास है थर्टी सिक्स एम, बी के ऊपर रखा हुआ है स्मॉल एम और सी के ऊपर रखा हुआ है सिक्सटी फोर एम, बराबर। तो अभी जब भी ये थोड़ा सा आसान सवाल है, पर मुझे इससे बताना है कि how to tackle the questions. जो सब लोग कहते हैं ना कि इमेजिन करो, इमेजिन करो, अप्लाई करो, तो कैसे किया जाता है, इसका सवाल, इस सवाल का आंसर सिर्फ मेरे पास है, तो ये ऐसे मैं बोल सकता हूं। तो ठीक है, तो इधर देखें कि अभी हमें निकालना है resultant force on the mass placed at B. B के ऊपर जो मास रखा हुआ है स्मॉल एम, उसके ऊपर का फोर्स हमें निकालना है, रिजल्टेंट फोर्स निकालना है। तो उसके लिए लाइंस टू ड्रॉ है। तो इमेजिनेशन कैसा चाहिए, देखो कि भाई अभी जो मास सी है, सी के ऊपर रखा हुआ जो मास है वो बी को क्या करेगा, पुल करेगा। वो बी को क्या कर रहा है, एक पुलिंग फोर्स लगा रहा है। तो कैसे इमेजिन करना है दिमाग में, ये देखिए ऐसा पिक्चर चलनी चाहिए, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट है कि अभी जो मास ए के ऊपर रखा हुआ है, ए के ऊपर जो मास है वो भी तो पुल करेगा, वो भी तो फोर्स अप्लाई करेगा। तो चलो देखते, इमेजिनेशन ऐसी चाहिए कि ये फोर्स अभी पुलिंग कर रहा है, तो <clears throat> जो मास बी के ऊपर रखा हुआ है तो उसके ऊपर लगने वाले एक ना कि दो फोर्सेस है। अभी ये दो फोर्सेस, दोनों दो फोर्सेस परपेंडिकुलर है। ये दो फोर्सेस कैसे है, they are perpendicular to each each other. तो आप अगर देख पा रहे होगे तो ये फोर्स इन दोनों फोर्स के बीच में ये 90 डिग्री एंगल है, बराबर है। एक काम करेंगे, ये ज्यादा बड़ा हो गया, चलो कोई बात नहीं, 90 डिग्री एंगल है, ठीक है। अभी ये फोर्स को, इसको मेरे को रिजल्टेंट फोर्स चाहिए, मैं Principal of superposition use करने वाला हूं। तो पहले, सबसे पहली बात, वेक्टर्स में हमने पढ़ा होगा whenever there are two forces perpendicular to each other, उसका रिजल्टेंट हम कैसे निकालते हैं। इन ऐसे केसेस में रिजल्टेंट फोर्स वेक्टर, थोड़ा सा वेक्टर याद करो, वेक्टर्स में resultant force is equal to under root of F C square plus F A square. हालांकि इसको भी हम कंसेप्चुअली जा सकते हैं, पर हर चीज अगर कंसेप्चुअली हम जाओगे, आप जाओगे तो टाइम ज्यादा कंज्यूम होगा। हमें कुछ बेसिक चीजें तो भाई याद तो रखनी पड़ेगी, और ये तो सबसे बेसिक चीजें से, बेसिक चीजों में से एक है। <coughs> तो ठीक है, अभी हमको निकालना है force exerted by the mass placed at C and force exerted by the mass placed at A. तो रिकॉल करो, force, gravitational force is equal to product of their masses. अभी ये है सी के ऊपर रखा हुआ जो मास है उसका फोर्स निकालना है, तो इन दो मासेस का प्रोडक्ट करना है, G into sixty four M, ये ले लिया एक का मास, दूसरे का मास क्या है small m divided by distance का स्क्वायर, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है ये कितना है एट डी, एट डी का स्क्वायर, एट डी का स्क्वायर, ठीक है। सिमिलरली हम force exerted due to the mass placed at A भी तो निकाल सकते हैं। Force exerted by mass placed at A is equal to G, अभी थोड़ा देखो यहाँ पे ए और बी पे रखे हुए दो मासेस का product that is thirty six M into भाई small m divided by six D का स्क्वायर, ये है सिक्स डी का स्क्वायर लिख दिया, ठीक है भाई। अभी ये भी तो हमने लिख दिया, अभी इसको क्या करना है, सिर्फ सॉल्व करना है। हमारा क्वेश्चन था कि what is the resultant force exerted on mass small m. अभी ये विजुअलाइजेशन जो मेथड है तो कोई नहीं बताता कि क्वेश्चन में हम कैसे विजुअलाइज करें। तो ये ऐसी नई चीज़ें मैं हर बार लेके आऊँगा, मेरे वीडियोस में आऊँगा और मेरे बच्चों का सिलेक्शन हो, ये मेरी इच्छा है। तो ये तो आसान सवाल है, मुश्किल सवाल को भी हम इजी बनाएँगे। F A is equal to thirty six G M small M divided by से ये इसका स्क्वायर करोगे thirty six D square. Thirty six thirty six हमने क्या कर दिया, इसको कैंसिल कर दिया। अभी बच्चा आपका सी वाला, सी वाला करेंगे F C is equal to ये sixty four G capital M small M upon eight D का, एट डी का सिक्सटी फोर डी स्क्वायर और ये सिक्सटी फोर सिक्सटी फोर कैंसिल हो गया। अभी कुछ नहीं, इसको हम हमारे जो वेक्टर का फॉर्मूला है जब दो फोर्सेस परपेंडिकुलर होते हैं उसके अंदर डाल देंगे। देखो बच्चों, हमें सॉल्व करना है, कंसेप्ट अप्लाई करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे कंसेप्ट अप्लाई किया, इसको सॉल्व किया। अब यहाँ ये भी एक कंसेप्ट है, ये वेक्टर का कंसेप्ट है, ये न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन का कंसेप्ट है, और ये मल्टीपल कंसेप्ट क्वेश्चंस भी हम ऐसे बोल सकते हो। ये हालाँकि थोड़ा सा आसान क्वेश्चन है, हम डिफिकल्ट क्वेश्चंस में भी धीरे-धीरे जाने वाले हैं। तो इसको हम जस्ट सब्सटीट्यूट कर देंगे, देखेंगे रिजल्टेंट फोर्स क्या आता है। F resultant is equal to under root of दो फोर्सेस डाल देते हैं। अभी दोनों देखो इक्वल है, G capital M small M upon D square का whole square plus similarly G capital M small M upon D square का होल स्क्वायर। ये तो फिर ट्वाइस हो जाएगा, एग्जैक्टली ये दोनों ट्वाइस करेंगे, ये प्लस ये डबल हो जाएगा। So this is equal to under root of two times of G capital M small M upon D square का होल स्क्वायर। ठीक है, तो स्क्वायर अंडर रूट निकाल देंगे तो ये होगा आपका रिजल्टेंट फोर्स, और रिजल्टेंट फोर्स होगा ये बाहर निकाला G capital M small M upon D square और रूट में बचा टू। तो ये हो गया भाई आपका resultant force on mass M placed at point B. तो ऐसे ही हम जो जो डिफिकल्ट, आपको जो डिफिकल्ट क्वेश्चंस लगते हैं, ऐसे डिफिकल्ट क्वेश्चंस को भी हम यूज, विजुअलाइज करके हम कर सकते हैं। तो इसके आगे आप याद रखोगे कि जब भी हमें दो से ज़्यादा पॉइंट मासेस दिखेंगे, तब हम यूज करेंगे Principal of superposition. और Principal of superposition use करने के लिए ये विजुअलाइजेशन मेथड आप याद रखोगे। मैं और भी कुछ क्वेश्चंस इसी के ऊपर मैं करके दिखाऊंगा, विजुअलाइजेशन मेथड में करके दिखाऊंगा कि आपको उसमें थोड़ी सी आसानी होगी। ठीक है, मिले, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.